हाई गाईज नमस्ते वेलकम बाक टो माय चैनल एड़ आइम सुमन मौन्सून बारिशे सबको बहुत जादा अच्छी लगती है हम उस मौसम में सारा खाते भी है पीते भी है इंजॉय भी करते हैं भीगते भी है आपस में दूसे एक साथ टाइम पी स्वेंट करते हैं लेकिन क्या आपको बता है कि जैसे मौनसून आएगा आपके बाड़ी में इंफेक्शन लेके आएगा ऐसे मौसम में इंफेक्शन होना बाड़ी में स्वेलिंग होना वाटर रेटेंशन होना खासी, cold, cough, congestion, fever, loose motions या फिर उसके साथ साथ इन डाइजेशन की प्रॉब्लम या फिर साथ साथ आपके बाड़ी के अंदर बहुत सारे बाक्टीरिया का पनपना यह बहुत ही कॉमन है बहुत बहुत ज्यादा कॉमन है ऐसे सिचुएशन में क्या किया जाए जब आपको यह प्रॉब्लम जाएंगी तब आपकी जरनी एक वीक के लिए होल्ड हो जाएगी, motivation जो ह ऐसी कुछ सिचुएशन आएगी कि एक वीक का गाप, दो मन्त के गाप पर कड़ जाएगा, सो ऐसा हमें नहीं करने का, हमको कुछ ऐसी ड्रिंक्स और कुछ ऐसी चीज़े अपनी राइट में इंक्लूट करनी है जिसके हल्प से हम इन सब चीजों से पाइट कर पाएं, next is आ आपके बॉडी के जो इम्मुनिटी है, स्ट्रॉंग हो जाएगी, डाइजेशन अच्छा हो जाएगा, राती रात में, for example, मैं अपने परसनली एक लाइन्स की स्टोरी बता देती हूँ, अच्छा खासा डाइट कर रहे हैं, बॉडी खराब हुई, बहुत जादा मोटिवे अच्छा बढ़ गया, एक दम से बढ़ गया, so ऐसी सिच्वेशन में, मैं आपे आज आपके लिए एक ड्रिंक लेके आईएँ, एक हरबल टी, जिसकी हेल्प से आपकी बॉडी के अंदर कोई भी वाटर एटेंशन नहीं रहेगा, आप इसको इवनिंग में लेंगे मॉन्स आपको देखना आपकी बॉडी में हुच चिंज दिखेंगे, आपको स्वेलिंग नहीं आएगी, आपकी बॉडी में इंफेक्शन बहुत नामात्र रहेगा, अगर आप इसको दो बार कंस्यूम करते हैं दिन में, अगर आपको खासी जुखाम भुखार भी है, उसमें भी रिडियूस करने में आपको हेल्प मिलेगा, तो यह टी बनानी कैसे हैं, चलते है किचिन में, ओकी जी, तो यहाँ पे हम बनाने जा रहे हमारी हर्बल टी, इसके लिए सबसे पहले मेरे पास एक छोटा सा पैम, उसके इंदर में डाल दूँगी पानी, यहाँ पे यह है लि तो मुझे लेमन ने यूज करना, उसका पील यूज करना, अच्छे से वाश करके मैंने रख रखा है, तो यह एक लेमन का पील यूज करना, जब भी आप लेमन यूज करें, तो पील आप अपने पास रखे फ्रिज में, ओके जी, नेक्स्ट मेरे पास यहाँ पे हैं इसको खूब इच्छे से हम एक्स कर देंगे, नेक्स्ट इसके में डालूंगे मेरा फिंच ओफ अज्वाइन, नेक्स्ट यहाँ पे मेरे पास है ग्रीन एलाइची, यही मैंने डाल दी, और अब हम इन सब इंग्रेटियन और अब आप पील यहाँ पास है एडीन एलाइच अच्छे से बॉइल होने देंगे, और लास्ट जैसी एक उबाला आजाएगा, इसके अंदर में डालूगी मेरा पिंच ओफ हल्दी पाउडर, अब यह सब इंग्डियन्स बहुत अच्छे से हम उबालेंगे, ओके जी सो यह बॉइल हो चुकी है, इसको हम बंद कर देंगे ओके जी, खासी एंग जुखाम होने ही नहीं देगा, और जो वेट लास्ट देगा, वो एक निक्स लेगे लेगे वेलकम बैक जी, यह ड्रिंक बहुत ही सिंपल है, घर के बेसिक इंग्रीडियन से बनी हुई है, कोई ताम जाम महिंगा समानिस में नहीं आड़ेड है बट, make sure, यह ड्रिंक आप दिन में दो बार लेंगे, अगर आपकी तबित खराब है, आपको constipation हुआ हुआ है, lose motion हुआ हुआ है, किसी भी टाइप का infection लगा हुआ है या फिर आपको fever, जुखाम, बुखार, cold, cough, congestion लग रहा है, आप यह ड्रिंक definitely अपनी डाइट में आड करेंगे, mid breakfast या evening ड्रिंक में, यह दो ही टाइम आप ले सकते हुआ हुआ है, बट आपको लगता है कि नहीं में साथ ऐसा कुछ नहीं है, और मॉन्सून चल रहा है, मु नहीं सूप होंगे, trust me, yummy, so yeah that's it about this video guys, I'll see you soon in my next upcoming video, take care see, bye bye